नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आने वाले होली से पहले पहले केंद्र कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए सरकार की तरफ से खुशखबरी का डबल डोज आ सकता है। दोस्तों, कुल मिलाकर के सैंतालीस लाख केंद्र के कर्मचारी, अड़सठ लाख पेंशन भोगी और साढ़े छह करोड़ पीएफ खाता धारकों के लिए अच्छी खबर देते हुए आने वाले 21 फरवरी और 1 मार्च को होने वाले केंद्र की कैबिनेट बैठक में बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले कि आप सबको मैं क्या जानकारी है उसको बताऊँ, मैं आप सबको बता देना चाहता हूँ कि ये जानकारी मैं किस माध्यम से, किस सोर्स से लेके आया हूँ। अमर उजाला की तरफ से प्रकाशित एक खबर के माध्यम से मैं आप सबको ये खबर दे रहा हूँ दोस्तों कि आने वाले 21 फरवरी और 1 मार्च को जो, अ, केंद्रीय कैबिनेट की बैठक होने जा रही है, उस कैबिनेट की बैठक में केंद्र कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए बड़ी सौगातें आ सकती हैं। इनमें से पहला सौगात है दोस्तों कि 2021-22 में जो ब्याज निर्धारित किया गया था, उस ब्याज के पैसे को पीएफ धारकों को दिया जाने का भी डिसीजन लिया जाएगा और साथ ही साथ 2022-23 के लिए ब्याज का दर भी निर्धारित किया जाएगा। और दूसरी जो खुशखबरी है दोस्तों, वो हमारे डीए और डीआर से जुड़ी हुई है। आप सबको पता है कि 1 जनवरी 2023 से हमारा डीए और डीआर में बढ़ोतरी होना है, उसमें महँगाई का आंकड़ा निकल चुका है और कुल जो हमारा डीए और डीआर में बढ़ोतरी होने के जो आसार दिख रहे हैं दोस्तों, वो 38% से बढ़ करके 42% होने के आसार दिख रहे हैं। लेकिन अमर उजाला में जो खबर छपी है दोस्तों, वहाँ 41% के बारे में बोला गया है, लेकिन हमारा जो कैलकुलेशन बोलता है दोस्तों, उसमें 38% से बढ़कर 42% हो जाना चाहिए, क्योंकि महँगाई के जो आंकड़े निकले हैं वो उसी हिसाब से निकल, निकले हैं। तो देखते हैं आने वाले, अ, 21 फरवरी या 1 मार्च को जब सरकार की तरफ से डिसीजन लिया जाएगा तो डीए और डीआर का परसेंटेज 38% से बढ़ करके या तो 41 या 42% होने के पूरे के पूरे आसार हैं। अमूमन दोस्तों ये जो डिसीजन है ये अप्रैल या मई में लिया जाता है, लेकिन इस बार सरकार ने होली को देखते हुए इस डिसीजन को पहले लेने का जो है सिद्धांत शायद किया हुआ है, जो कि एक अच्छी खबर है और बड़ी खुशखबरी है केंद्र कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए, जिसके ऊपर हमें Arrear भी मिलेगा 2 या 3 महीने का और हमारा पेंशन और पेमेंट में बढ़ोतरी भी होगी। तो दोस्तों इन्हीं दो खबरों को, इन्हीं दो जानकारियों को आप सब तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो में आया था। आगे और कोई जानकारीदायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेके मैं फिर से हाजिर हो जाऊँगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।